पानीपत की गाउं सिवाह में एंसो के रास्ट्र अध्यक्ष दिग्विज़ चोटाला ने एंसो के रास्ट्र और प्रदेश कारेकरनी से बैठक की एंसो कारेकरताओं को आगमी लोकसभा और विधानसभा चुनावों को लेकर दिशानिर देश दिये दिगविजे चोटाला ने कहा कि जजपा लोकसभा चुनावों को लेकर पूरी तरह से तयार है और समभवता चुनाव घोशित होते ही प्रदेश में सबसे पहले उमिद्वारों के लिस्ट जजपा ही घोशित करेगी दिगविजे ने पत्रकारों के सवालों पर दिल्ली हरियाना भवन में हुई मुख्य मंत्री मनुहरलाल और एनलोक प्रदेश अध्यक्स अशोक अरोडा की मुलाकात पर कहा कि एनलोक गट बंदन नहीं बलकि विलाय होगा उन्होंने कहा कि हम चाहते हैं कि दुशन चोटाला विधान सभा का चुनाव लड़े अगर वच्चा हैं तो वो दोनों चुनाव लड़ सकते हैं मेरी बात को कम तो वह जो देते हैं कि मैं शायद राजनीती में नया हूं या यह माने कि हम स्टुडेंट पॉलिटिशन्स को आप जो है न यह वो समस्ते भी यह तो कहते रहते इनका काम क्रेणा है मैं तो डेवन से कह रहा हूं यह सम्मेले बगत और यह सिरफ और सिरफ इनके पास को वह यह नहीं पचा रस्ताइं नहीं पचाए